capacitor. तो आज मैं लेकर के आया हूँ capacitor के ऊपर एक और लेक्चर। सर लेक्चर तो बहुत सारे हो रहे हैं, थोड़ा सा चैप्टर बड़ा भी तो है यार, तो अभी आने वाले हैं तीन चार लेक्चर्स और। खैर आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं capacitor के अंदर कितनी एनर्जी स्टोर होती है। जब हमने कैप, capacitor का पहला लेक्चर लिया था तो वहां हमने बहुत अच्छे से बात करी थी। capacitor एक ऐसा डिवाइस है जो कि मेनली एनर्जी स्टोर करने के लिए काम में आता है कि कहीं पर भी एनर्जी चाहिए तो एकदम से कोई इकट्ठी फॉर्म में, कॉन्सेंट्रेटेड फॉर्म में, इलेक्ट्रिक फील्ड की फॉर्म में, अगर इलेक्ट्रिक फील्ड की फॉर्म में कोई एनर्जी बनाता है वो डिवाइस था हमारा capacitor. आज इसी पॉइंट को हम आगे बढ़ाएंगे कि यार एनर्जी कितनी स्टोर होती है parallel plate capacitor में, कैसे उसको ड्राइव करेंगे, क्या उसका एक्सप्रेशन है बोर्ड वाले बच्चों के लिए, और फिर उसके बाद हम देखेंगे कि वो किन किन चीजों पर डिपेंड करता है। तो सबसे पहले देखो कहानी यहीं से स्टार्ट होती है कि हेडिंग लगा लेंगे सबसे पहले कहानी से। तो पहले भैया हेडिंग तो लगवा दीजिए, चलिए लगाते हैं। Energy energy stored in parallel plate capacitor capacitor अयो चलिए तो देखो समझते हैं। हमारे पास मान लेते हैं मेरे पास इस तरीके से दो प्लेट्स हैं, स्टार्टिंग में ऑब्वियसली न्यूट्रल थी। एनर्जी किस फॉर्म में होगी ये समझो। देखो मेरी बात सुनो मेरे बच्चों, हमने क्या किया, इस प्लेट से चार्ज उठाकर लाते गए और इस प्लेट पर डिपॉजिट करते गए, हाथ से नहीं। यहां से हमने कोई चार्ज लिया डी क्यू, है ना, और मैं इस प्लेट पर ला करके रखा, है ना। जब यहां से चार्ज लिया मैंने और इस प्लेट पे लाकर रखा तो दोनों प्लेट पे कुछ ना कुछ चार्ज आएगा, एक पर पॉजिटिव चार्ज और एक पर नेगेटिव चार्ज। क्या बात क्लियर है? हाथ से नहीं करते, बैटरी लगाते हैं, है ना। हाथ से तो उठा करके लाना नहीं है, नहीं सर जी हाथ से उठा के ले आ रहा हूँ, चार्ज कैसे हो रहा है। तो देखो जैसे ही मैंने बैटरी लगाई चार्ज का फ्लो होना स्टार्ट हो जाएगा। इस कंडक्टर यहाँ पर होगा, यहाँ पर नहीं, तो एक से चार्ज हट रहा है और एक पे चार्ज डिपॉजिट हो रहा है। थोड़ी देर के बाद हम क्या देखते हैं, एक प्लेट पूरी चार्ज हो गई प्लस क्यू, वहां दूसरी प्लेट पे कैसा चार्ज हो गया माइनस क्यू। एक पर इलेक्ट्रॉन्स, एक प्लेट के मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन जितने आ सकते थे उस capacitor का पे ऊपर डिपेंड करता है, उतने आ गए और ये capacitor फुल्ली क्या हो गया बेटा, चार्ज। अब ये जो चार्ज हुआ ये इसमें मेन जो अंदर प्रोसेस हो रही है ना, ये वर्क डन करना पड़ रहा है हमें, वो वर्क डन हम नहीं कर रहे, ये बैटरी कर रही है। अब देखो इसी वर्क डन का यूज करके हम एनर्जी निकालने वाले हैं। सबसे पहले देखो एक प्लेट से चार्ज उठाया दूसरी प्लेट पर लाया, एक प्लेट से चार्ज उठाया दूसरी प्लेट पर लाया। तो यहाँ पर जब आप इस तरीके से वर्क डन कर रहे हो तो इसके बीच में एक जो वर्क डन आएगा उसमें एनर्जी कौन सी स्टोर होगी, इलेक्ट्रोस्टैटिक potential एनर्जी। तो इस पॉइंट को ध्यान रखना, वर्क डन करने के टाइम पे जो एनर्जी स्टोर होती है वो इलेक्ट्रोस्टैटिक potential एनर्जी होती है। क्या आपको फॉर्मूला याद है?
वर्क डन का। इधर देखो इस चैप्टर में मैंने आ, सबसे पहले आपको ड्राइव करवाया था पोटेंशियल क्या होता था, work done per unit charge. किसी चार्ज को एक जगह से दूसरी जगह पर ले जाने में जितना वर्क डन करते थे उसी को हम इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल बोलते थे। हमारा काम वही है, वही काम हमको करना है। इधर देखो अगर मान लेते हैं अपन D Q D Q charge उठा करके लेके आ रहे हैं, छोटे छोटे चार्ज उठा करके लेके आ रहे हैं, तो वर्क डन भी छोटा सा होगा। तो छोटा सा वर्क डन है ना, to carry small charge D Q from one plate to another plate, कितना आएगा देखो वहां से, potential difference between the plate, delta V भी बोल सकते हो, इनटू डी क्यू। क्या बात समझ में आई, क्या बात समझ में आई। अब दो जब चार्ज लाओगे तो दोनों के बीच में पोटेंशियल हमने निकालना सीखा था capacitance के फॉर्मूले से, क्या आता था क्यू बाय we. तो यहाँ से पोटेंशियल का फॉर्मूला आ गया क्यू बाय सी। मान लेते हैं स्टार्टिंग में आपने चार्ज लेकर आए आप क्यू, है ना, डिवाइड में क्या आ गया सी और डी क्यू। ये है वो छोटू सा वर्क डन जो आप लोगों ने एक छोटे से चार्ज डी क्यू को उठाने में एक प्लेट से दूसरे प्लेट में हमने किया। अब हमें निकालना है total work done. Total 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 हो गया सर जी, टोटल वर्क डन। क्या बात करो, ये टोटल वर्क डन ही स्टोर हो जाएगा as an electrostatic potential energy. Clear है। तो इधर देखो डी डब्ल्यू छोटा सा इंटीग्रेशन करेंगे Q by C D Q. अरे सिंपल है यार, इतना टफ मत बनाओ उसको। Q by C D Q कहां से कहां तक, पहले देखो चार्ज कितना था इस capacitor में, जीरो, फुल्ली चार्ज हो गया, कितना चार्ज हो गया मान लेते हैं Q है, तो इसका इंटीग्रेशन करते हैं। तो देखो वन अपॉन में C constant है, बाहर आ जाएगा, Q D Q, Q का इंटीग्रेशन कितना होगा Q square divide by two, कहां से कहां तक, जीरो से फुल चार्ज तक की कहानी। तो इधर देखो वन अपॉन में टू सी, टू बाहर आ गया, अब इधर क्या आ गया क्यू स्क्वायर माइनस जीरो। क्या कर रहा हूँ, upper limit minus lower limit, upper limit Q की जगह क्यू पुट करा, क्यू स्क्वायर आ गया। तो एनर्जी स्टोर कितनी आ गई बेटा, Q square by two C, Q square by two C. इधर तीन फॉर्मूले हमारे सामने निकलने आएंगे, इसको बोल देते हैं हैशटैग वन, हैशटैग वन, कमाल की बात है, है ना। पहला फॉर्मूला ये बन गया, बाकी दो फॉर्मूले देख लेते हैं इसी में फटाक से। इधर देखो ये फॉर्मूला आप कब यूज करोगे एनर्जी निकालने के लिए, जब क्वेश्चन में आपको चार्ज और capacitance किसी भी capacitor का गिवन हो। अगर मान लेते हैं आपके पास चार्ज गिवन नहीं है, ऐसा फॉर्मूले में एनर्जी कैसे निकालोगे, तो देखो हम बात करते हैं, क्या आपको Q equal to C V formula याद है? याद है तो इसमें पुट कर दो, तो एनर्जी कितनी आ जाएगी, Q की जगह सी we square था, दोनों साइड स्क्वायर हो गया टू सी, सी से सी को काट देते हैं, क्या बन गया वन बाई टू, एक सी बचा है और we square वैसा का वैसा बचा है। ये फॉर्मूला आप कब इस्तेमाल करेंगे जी, जब आपको सी और we given हो। और लास्ट इसको बोल देते हैं हैशटैग टू, वायरल कर दो बेटा इसे।
तीसरा देखते हैं हम अपन, जब अब मेरे को चार्ज तो ठीक है, capacitance गायब करना है, तो सी का फॉर्मूला क्या होता है, Q by V, Q by V। क्या बात क्लियर है? अरे कुछ गड़बड़ कर दी क्या मैंने, दो को नहीं लिखा। इधर देखो क्यू स्क्वायर बाय टू का टू, सी की वैल्यू क्या है यहाँ से निकाल लो बेटा, क्यू बाय we, तो सी की जगह क्यू बाय we. ध्यान से देखो क्यू से क्यू उड़ गया, नीचे कौन बचा है टू, we ऊपर चला गया, half one by two, V ऊपर चला गया हाफ क्यू वी। तो तीसरा फॉर्मूला क्या आ गया, हाफ क्यू वी. तीनों फॉर्मूले को अच्छे से याद रखना, इसके न्यूमेरिकल न्यूमेरिकल playlist से जरूर लगाना, कोई दिक्कत आए तो कमेंट सेक्शन में भी बताना। इसको नोट डाउन कर सकते हैं। आज की क्लास में इतना ही, thank you.